रादे रादे एवरीबन वेलकम बैक टू माई अनधर कुकिंग व्लोग कैसे आप सभी उमीद करती हूं बहुत अच्छे होंगे आज मैं मार्केट गई तो मुझे बहुत जादा खुशी होई क्योंकि आज मुझे जिस चीज की तलास में मैं जाते थी आज मुझे जो चीज मिल गई थी और वो थी मेथी इतने दिन हो गए थे सर्दियां आए होए और हमने मेथी के पराठे नहीं खाये थे तो फाइनली जो है मुझे आज मेथी मिल गई थी हाँ थोड़ी सी महांगी थी बाट इस ओके और मैं ले आई घर पे और घर पे लाते हैं ना मैंने उसको जो है अच्छी से दो तीन बार वोश कर दिया और जो है सुखने के लिए पासकेट में रख दिया और रात को सोते वक्त ना मैंने उसको जो है किचन टावल पर फैला कर रख दिया और यह देखी सुबह तक नो बिल्कुल ड्राइ हो चुकी थी मतलब सारा पानी जो है उसका सूख गया था और अब मैं बनाने जा रही हू अब ही इनका चिलका है वो निकाल लेंगे और उसके बाद जो है इनको अच्छी से मैश कर लेंगे यहाँ पर और मैश करने के बाद ना इनको जो है कम्प्लिटली ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे थोड़ देर जब तक हमारे आलू ठंडे हो रहे हैं हम क्या करेंगे प्याज वगेरा कट कर लेते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने मेथी को बारिक कट कर लिया है और यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज का प्याज लिया है थोड़ा सा हरा धनिया लिया है और एक हरी मिर्च ल जो पराठी सबसे ज़्यादा खाय जाते है ना वो है आलू मेथी के पराठी लेकिन मेथी यहाँ पे इतनी ज़्यादा नहीं मिलती साउथ में तो मैं पालक ले आती हूँ और आलू पालक के कभी बत्वा भी नहीं मिलता है यहाँ लेकिन जो कुछ मिलता है मैं वो ले आते है और उसी के पराठे बना लेती हूँ तो यहाँ पे जो है अम मैं लगा रही हूँ आटा क्योंकि ना आटा लगा लेते हैं पहले तो थोड़ी देर रखना भी होता है ताकि जो है आटा अच्छी से सैट हो जाए तो यहाँ पे ना मैंने आटे में थोड़ा सा बेशन भी कर देंगे आलू कंप्लेटली ठंडे हो गए हैं और साथ ही इसमें एड कर देंगे मसाले तो यहाँ पे मैंने लाल मिर्श पाउडर एड किया है धनिया पाउडर एड किया है और स्वादा नुसार नमक इसमें जो है एड कर दिया है एक चम्मच यहाँ पे मैंने इसमें अच्छा आता है अब क्या करेंगे ना इन सब को जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा से यहां पे ना हाथ पे रखके आप चेक कर सकते हैं कि नमक मिर्च मसाले जो डाले थे वो ठीक है या नहीं और अब हम बना लेते हैं अपने पराथे तो आठा हो गया है दस मि मर्जी इसमें जो है फिलिंग भरिएगा और आप यह ना पराथे बिना आलू के भी बना सकते हैं अकेली मेथी के प्यास और हरे मिर्च कट करके भी बनाएंगे ना तो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे लेकिन बच्चे क्या होते हैं कि आलू के ज़्यादा लेकिन अगर आपको इंस्टेंट मेथी के प्राथे बनाने होना तो आप क्या कर सकते हैं मेथी को कट करके और अच्छे से बोश करके एक कोटन की क्लोथ पर जो है फैन के नीचे रख दीजे पान से दस मिनट के लिए और यह बहुत ज़्यादा जल्दी जो है मेथी गए थी और अब जो है हमारे पराठे जो है बन गए हैं अमने जो है दोनों साइड जो है अलट पलट करके घी लगा लिया है तो यहां पर ना मैं देशी घी में बनाती हूं पर पराठे हमेशा बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है आप चाहें तो जो है तेल में भी बना सकत हैं कि कितने जादा हमारे जो पराठे हैं वो टैंप्टिंग लग रहे हैं सुभी पराठे बनकर रेडी हैं आप जो है इन्हें दही चाय सोस या फिर जो चटने आपकी फेवरिट है उसके साथ खा सकते हैं बहुत ही जादा टेस्टी लगते हैं तो अगर पस्नली मैं कार नहीं निकले हैं सारे प्राठे ही जो है इतने मस्त बने हैं और यह देख confirm आपको जो है प्राठे अंदर से तोड़ा तोड़ कर दिखा देती हूं यह देखि यह किन्यादा जो है हमारे प्राठे आपकी ऐ होदने है हैं और वैसे बच्चे बिल्कुल everyday गुच्छ में ब पर ऐसे बनाएंगे ना तो बच्चे भी नहीं छोड़ने वाले हैं तो आप भी जरूर ट्राइ करें